Hello everyone, this side Monica Yadav. Hope you all good. First of all, I welcome all the new subscriber on my channel. मैं रेगुलर मैथ्स की वीडियोस, सेवन्थ क्लास के मैथ की वीडियोस और स्टेटस वीडियोस अपलोड करती हूँ। होप यू लाइक देम। अगर आपको ना कोई भी वीडियो फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम होती है मैथ्स की, तो मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है मैथ की वीडियोस के नाम से, उन पर क्लिक करके आप वहाँ पर जा सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और और भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल के बता सकते हो, मैं आपकी हेल्प करूँगी। Let's start self practice 80. Ravi's class has 18 boys and 12 girls. Ravi की क्लास में 18 लड़के और 12 लड़कियां हैं। What is its percentage composition? हमें ना इसके percentage कंपोजिशन बताने, मतलब कितने परसेंट बॉयज़ हैं और कितने परसेंट गर्ल्स हैं। देखो, percentage निकालने से पहले हमें टोटल पता होना चाहिए कि कितने में से हम percentage निकाल रहे हैं। तो इसलिए मैंने लिखा total number of student in Ravi's class. Total number of student कितने थे? 18 तो बॉयज़ थे प्लस 12 गर्ल्स थी, तो टोटल कितना हो गया? 30 स्टूडेंट्स उसकी क्लास में थे। अब percentage of boy in his class, percentage कैसे निकालते हैं आपको सभी को पता है। जितने बॉयज़ थे, कितने थे? 18, वो ऊपर रखते हैं और टोटल को नीचे रखते हैं। percentage निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई किया जाता है और बाद में percentage का साइन लगाया जाता है। अभी इसको क्रॉस कट करते हैं 6 की टेबल से, सिक्स थ्री ज़ा सिक्स फाइव ज़ा, फाइव की टेबल से फाइव टू ज़ा ज़ीरो, सिक्सटी परसेंट। तो बॉयज़ कितने हैं? 60%। अब निकालेंगे percentage of girl in his class. Girls की percentage कैसे निकालोगे? कितनी गर्ल्स थी? 12 थी। आउट ऑफ कितने में से थी? 30 में से। 30 में से 12 गर्ल थी ना। अब उनकी percentage निकालेंगे। percentage निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई करते हैं और बाद में percentage का साइन लगा देते हैं। 6 की टेबल से काटते हैं, सिक्स टू जा सिक्स फाइव जा। अभी 5 की टेबल से काट दो, फाइव वन जा फाइव, फाइव ट्वेंटी जा हंड्रेड। अब 2 को 20 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 40%। क्वेश्चन सेकंड देखो, chalk contain 10% calcium, 3% carbon और 12% ऑक्सीजन। चौक में ये, ये percentage इनका है। Find the amount of carbon and calcium in grams. तो हमें ना जो, अ, कार्बन है और कैल्शियम की अमाउंट ग्राम्स में पता करनी है, कितने में से? टू एंड हाफ के जी ऑफ चौक, टू एंड हाफ के जी चौक में से पता करनी है। टू एंड हाफ के जी, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं टू डेसिमल फाइव के जी। वन के जी इक्वल टू कितने ग्राम्स होते हैं? 1000, सभी को पता है 1000।
टू डेसिमल फाइव के जी में कितना होगा? टू डेसिमल फाइव, उसको मल्टीप्लाई कर दो थाउजेंड से। इसको ग्राम में क्यों कन्वर्ट करना पड़ रहा है हमें? क्योंकि आंसर हमें ग्राम में देना है। तो हमारे पास क्या आएगा? Two thousand five hundred grams. अब क्या निकालना है हमें? अमाउंट ऑफ कार्बन निकालते हैं पहले। और कितना परसेंट है? थ्री परसेंट है, है ना। तो अभी क्या, अब लिखेंगे हम amount of carbon, of carbon that is equal to three percent है, मतलब थ्री अपॉन हंड्रेड। और किस, कितने का निकालना है हमें? कितने में से निकालना है? Two thousand five hundred gram में से निकालना है ना। अभी क्रॉस कट करो, आंसर किसमें आएगा? ग्राम में आएगा हमारा इसका। बाहर ग्राम लिख देते हैं। ज़ीरो से ज़ीरो कट गई, मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री को ट्वेंटी फाइव से तो सेवेंटी फाइव ग्राम हमारा आंसर आएगा। अब हमने कार्बन का तो निकाल लिया, अब किसका निकालना है हमें? Amount of calcium, amount of calcium कितना था? टेन परसेंट था। टेन मतलब टेन अपॉन हंड्रेड, और किसने में से निकालना था? Two thousand five hundred gram में से। ज़ीरो से ज़ीरो कट करी तो हमारे पास आ गया टू हंड्रेड फिफ्टी ग्राम, इसका आंसर आ गया। क्वेश्चन थ्री देखो, an alloy contain four percent tin, one percent zinc and remaining copper. Alloy होता है मिश्र धातु, कोई मिश्र धातु है जिसमें फोर परसेंट जिंक है, नहीं टीन है, वन परसेंट जिंक है और रिमेनिंग जो बच गया वो कॉपर है। What is the percentage composition of the alloy? हर जो घटक है उनका हमें परसेंटेज फाइंड आउट करना है। फाइंड द मास, बाहर पता करना है इन केजी, केजी में पता करना, ठीक है। Each metal in five ton of the alloy, अगर वो मिश्र धातु जो है फाइव टन की है, ठीक है। चलो करते हैं। Percentage ऑफ टीन, टीन का percentage कितना है हमें सभी को पता है, फोर परसेंट, ठीक है। Percentage ऑफ जिंक, जिंक का percentage कितना है, one percent. Percentage of copper, copper का कितना है भाई, कॉपर का दिया हुआ है रिमेनिंग। Percentage हम हमेशा हमारा हंड्रेड में से आता है ना, मतलब हंड्रेड परसेंट में से इनको माइनस कर देंगे फोर परसेंट को और वन परसेंट को, तो हमारा आएगा नाइन्टी फाइव परसेंट। तो नाइन्टी फाइव हमारा क्या हुआ, कॉपर का परसेंट हुआ।
वन टन इक्वल टू क्या होता है? थाउजेंड के जी तो five ton equal to five thousand K G अब क्या निकालेंगे हम? मास निकालेंगे। The mass of सबसे पहले निकालते हैं टीन का। कितना है? Four percent of alloy alloy का फोर परसेंट। फोर परसेंट का मतलब फोर अपॉन हंड्रेड। और जो हमारे पास अलोय कितनी है वो? हमारी फाइव थाउज़ेंड के जी की है ना तो multiply five thousand K G cross cut कर लो, ज़ीरो से ज़ीरो कट गई। टू हंड्रेड के जी हमारा आंसर आया फ़र्स्ट वाला। टीन का परसेंट कितना है टीन का मास कितना हो गया? टू हंड्रेड के जी अब निकालेंगे the mass of zinc. Zinc का कितना है? One percent of alloy. One percent का मतलब वन अपॉन हंड्रेड। ऑफ़ का मतलब मल्टीप्लाई। अलॉय कितनी थी? फाइव थाउज़ेंड के जी की। कट करो, ज़ीरो से ज़ीरो कट गई। फिफ्टी के जी हमारा आंसर इसका आया। अब लास्ट वन वाला और कर देते हैं। लास्ट वाला क्या है? The mass of copper कितना था? Ninety five percent of alloy. Ninety five मतलब ninety five upon hundred percent का मतलब हंड्रेड। ऑफ़ का मतलब मल्टीप्लाई। टोटल अलॉय कितना था? फाइव थाउज़ेंड के जी का। कर लो, ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगी। Four thousand seven hundred fifty K G हमारा आंसर आएगा। क्वेश्चन फोर देखो, a packet of cake mix has the composition of its content shown as on label. Calculate the percentage composition of the cake mix. देखो यहाँ पे ये जो कंटेंट है इसके, जैसे प्रोटीन के कंटेंट कितने हैं, ये सारे दिए हुए हैं, फैट के, कार्बोहाइड्रेट के और अदर इंग्रेडिएंट्स के ये दिए हुए हैं। और टोटल देखो काउंट करें तो टोटल ये जितने भी ग्राम दिए हैं ये कितने में से दिए हुए हैं? फिफ्टी ग्राम में से, पर फिफ्टी ग्राम सर्व करते हैं इतना। तो अभी हमें percentage निकालनी है हर एक कंपोजिशंस की। आ, तो percentage ऑफ प्रोटीन कितनी हुई? प्रोटीन की हुई थ्री डेसिमल फाइव ग्राम है ना, कितने में से है ये जो हमें दिया हुआ है फिफ्टी ग्राम में से, फिफ्टी नीचे रख दो, मल्टीप्लाई हंड्रेड और बाद में percentage का साइन।
सोल्व करो, काट देते हैं, सीधा काटते हैं। फिफ्टी वन जा फिफ्टी टू जा, थ्री डेसिमल फाइव को जब फोर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आया? सेवन परसेंट आया। प्रोटीन के percentage हमारे पास कितने आ गए? सेवन परसेंट। अब निकालेंगे हम percentage of fat. मैं ऐसे ही लिख रही हूँ percentage of fat. Fat के कैसे निकालेंगे? कितना है फैट? फाइव डेसिमल फाइव ग्राम। कितने में से है? फिफ्टी में नीचे कर दो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो और बाद में percentage का साइन लगा दो। फिफ्टी से सीधा काटो, फिफ्टी टू जब मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा इलेवन परसेंट। आगे करते हैं, फैट का भी हमने निकाल लिया, अब किसका निकालते हैं? Percentage of carbohydrate कितना है? ट्वेंटी सेवन है। ट्वेंटी सेवन कितने में से है? फिफ्टी ग्राम में से मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दो, बाद में percentage का साइन। फिफ्टी वन जा फिफ्टी टू जा, मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी सेवन को टू से तो आएगा फिफ्टी फोर परसेंट। लास्ट वाले का और कर देते हैं, अदर इंग्रेडिएंट्स का कितना आएगा? Percentage of other ingredients कितना है? वो फोर्टीन ग्राम है ना, कितने में से? फिफ्टी ग्राम में से। मल्टीप्लाई हंड्रेड percentage निकालने के लिए मल्टीप्लाई हंड्रेड करते हैं, बाद में percentage का साइन। फिफ्टी वन जा फिफ्टी टू जा, सेवन फोर्टीन को मल्टीप्लाई किया टू से तो कितना आया? Twenty eight percent. Question five देखो, the average composition by weight of milk is shown as table. Table में शो किया गया है, देखो इंग्रेडिएंट्स के नाम लिखे हुए हैं और उनका percentage बताया गया है। फर्स्ट ए पार्ट में हमें क्या फाइंड आउट करना है? How many grams are there of each component in one K G. One K G equal to thousand gram, ठीक है। The weight of carbohydrate, carbohydrate का वेट कितना है? फाइव परसेंट ऑफ मिल्क, ठीक है। फाइव परसेंट मतलब फाइव अपॉन हंड्रेड, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, मिल्क कितना है, कितने में से हमें फाइंड आउट करना है? One K G, that is equal to thousand gram. हम ग्राम्स में निकाल लेते हैं। ज़ीरो से ज़ीरो गई, कितना आंसर आया? फिफ्टी ग्राम हमारा आंसर आ गया। अभी दूसरे का फाइंड आउट करते हैं। कार्बोहाइड्रेट के बाद क्या है? Protein. The weight of protein, protein का वेट कितना है?
That is equal to कितना परसेंट है? Three percent of milk. Three percent का मतलब थ्री अपॉन हंड्रेड, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, मिल्क कितना है? थाउजेंड ग्राम हमारा। ज़ीरो से ज़ीरो कट करो, ये क्या जाएगा? थर्टी ग्राम। अभी नेक्स्ट किसका है? वेट ऑफ फैट। फैट का वेट कितना है? फैट का दिया हुआ है हमें फोर परसेंट ऑफ मिल्क, जो मिल्क का फोर परसेंट है। अब निकालेंगे तो फोर परसेंट का मतलब upon hundred multiply thousand gram, zero से ज़ीरो कट कर दो तो क्या आएगा? फोर्टी ग्राम हमारे पास। वेट ऑफ वाटर कितना हो गया? वाटर का दिया था percentage eighty seven percent of milk, eighty seven upon hundred हो गया, मल्टीप्लाई थाउजेंड ग्राम, ज़ीरो से ज़ीरो कट गई, एट हंड्रेड सेवेंटी ग्राम हमारे पास आ गया। वेट ऑफ अदर, अदर का वेट क्या होगा? अदर का परसेंटेज कितना दिया हुआ है? One percent of milk, that is equal to one upon hundred multiply thousand, zero से ज़ीरो कर दो, टेन ग्राम हमारा आया। अभी बी पार्ट करते हैं। बी पार्ट में क्या पूछा हुआ है? बी पार्ट में एक तो हमें पूछा है कि कितना प्रोटीन होगा seven and half K G milk में। Seven and half K G milk दिया हुआ है, इसको पहले कन्वर्ट कर लेते हैं ग्राम में। Seven and half multiply thousand, ये हमारा आ जाएगा ग्राम। तो कितना आ गया? Seven thousand five hundred gram. अब हमें क्या निकालना है? Weight of protein in seven decimal five K G. ठीक है, तो कैसे निकालेंगे भाई? प्रोटीन का परसेंटेज कितना दिया था? प्रोटीन का दिया था थ्री परसेंट, मतलब थ्री परसेंट ऑफ़ मिल्क है ना? तो थ्री परसेंट मतलब थ्री अपॉन हंड्रेड ऑफ़ का मतलब मल्टीप्लाई कितने में से हमें निकालना है? सेवन एंड हाफ़ के जी में से, जिसको हमने ग्राम में कन्वर्ट किया था तो क्या आया था? Seven thousand five hundred gram. अब क्रॉस कट करो, ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगी। मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास क्या आएगा? Two hundred twenty five gram. ये हमारा आंसर आएगा। आपकी एट ई एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। Hope you like this video. If you like this video then press like button and share with your friends.